दोस्तों नमस्कार। हमें अधिकतर अपने mobile से प्रिंट निकालने की आवश्यकता पड़ती है। अगर हमारे पास Wifi का प्रिंटर नहीं है तो हमें दोस्तों बहुत ही दिक्कत का सामना करना पड़ता है। बार बार हमें ओटीजी या डाटा केबल के द्वारा प्रिंट करना पड़ता है। तो दोस्तों आज हम सीखेंगे कि हमारे बिना Wifi वाले प्रिंटर, नॉर्मल प्रिंटर को हम wireless कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों हमारे साथ आप बने रहिए, हम आपको step by step normal printer को wireless बनाना सिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों हम बनाते हैं नॉर्मल प्रिंटर को wireless printer. तो दोस्तों चलते हैं अपने mobile के प्ले, प्ले स्टोर पे और वहाँ से हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है नोको प्रिंट। तो दोस्तों यहाँ हम प्ले स्टोर पे आ गए हैं और यहाँ पे हम नोको प्रिंट टाइप करेंगे और उसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर। अब हम इस <clears throat> इंस्टॉल पे टैप करेंगे और हमारी ऐप हमारे mobile में डाउनलोड होने लगेगी। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में ऐप डाउनलोड हो रही है। तो दोस्तों हम चलते हैं अपने पीसी की तरफ और पीसी में हम सबसे पहले स्टार्ट मेन्यू पर आएंगे और यहाँ पे आके प्रिंटर एंड डिवाइस सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों इसको जब हम सेलेक्ट करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी विंडो। यहाँ पे हम आके अपना प्रिंटर सेलेक्ट कर लेंगे और प्रिंटर पे राइट क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से मेनू आएगा। यहाँ पे हमें प्रिंटिंग प्रॉपर्टीज पे आके ओके करना है। फिर दोस्तों हमें इस तरह का डायलॉग बॉक्स यहाँ पे दिखेगा। यहाँ शेयरिंग पे क्लिक करेंगे और हमारा नीचे जो है प्रिंटर शो करने लगेगा। शेयर दिस प्रिंटर पे ओके करेंगे और यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। अब दोस्तों हमें अगला जो काम करना है वो अपने mobile में हॉटस्पॉट को ओपन करना है और सेम उसी हॉटस्पॉट से अपने कंप्यूटर के Wifi को connect करना है। तो दोस्तों मैंने अपने mobile में हॉटस्पॉट को ऑन कर दिया है, आप देख सकते हैं। हम पीसी में अपने चलेंगे और network सर्च पे आएंगे। यहाँ पे हमारा दोस्तों mobile शो कर रहा है, आप देख सकते हैं ये कनेक्टेड बता रहा है कि हमारा mobile और पीसी दोनों सेम Wifi से connect हैं। अब दोस्तों हमें नोको प्रिंट को mobile में ओपन करना है। दोस्तों ऊपर की तरफ प्रिंट नॉट सेलेक्टेड लिख के दिखाई पड़ रहा है हमें। इस पर टैप करेंगे तो हमारे सामने जो वर्क ग्रुप लिख के आएगा, वर्क ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो हमारे प्रिंट पीसी का नाम यहाँ पे आपको दिखाई पड़ जाएगा। दोस्तों इस पर हम <clears throat> जब हम ओके करेंगे तो हमारे सामने एक टैब आएगी जिसमें हमें पीसी का पासवर्ड और पीसी का नाम डालना होगा। तो दोस्तों मैंने इसको डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि हमारा जो है प्रिंटर यहाँ पे शो करने लगा है। अब दोस्तों हमें अपने मोबाइल के डाटा को ऑन कर लेना है और उसके बाद जो हमारा प्रिंटर का नाम लिख कर आ रहा है इसके ऊपर जब हम टाइप करेंगे तो हमारे सामने एक इस तरह से डायलॉग बॉक्स आएगा, इसको ओके करना होगा। तो होता क्या दोस्तों कि हमारी एचपी की एक फ़ाइल जो होती है प्रिंटर की, वो हमारे मोबाइल में डाउनलोड होने लगती है। दोस्तों जब तक फ़ाइल डाउनलोड नहीं होगी तब तक हमारा नोको प्रिंट ऐप वर्क नहीं करेगा। दोस्तों आप देख रहे हैं प्रोसेसिंग हमारी चल रही है और जल्दी ये कंप्लीट होने वाली है। दोस्तों आप हमारे साथ बने रहिए। तो ये देखिए दोस्तों हमारा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। ओके कर देंगे यहाँ से। तो दोस्तों चलिए हम नोको प्रिंट की एप्लीकेशन को फिर से ओपन करते हैं, गैलरी में चलते हैं और यहाँ से एक हम फ़ोटो प्रिंट के लिए सेलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों ये मैंने प्रिंट <clears throat> फ़ोटो सेलेक्ट कर ली है। ये देखिए दोस्तों हमारी फ़ोटो नोका ऐप में आ चुकी है। यहाँ हमें ऊपर सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, इस पर हम क्लिक करके फ़ोटो <clears throat> का प्रिंटिंग सेट कर सकते हैं कि पेपर हमारा कैसा रहेगा, आउटपुट मोड कैसा रहेगा, पेपर का साइज क्या रहेगा। यहाँ पे हमने दोस्तों फोर बाई सिक्स को सेलेक्ट किया है और सेलेक्ट करने के बाद में हम इसको प्रिंट की कमांड दे देते हैं। चलिए दोस्तों तो हम इसको फ़ोटो को प्रिंट करते हैं और <clears throat> दिखाते हैं आपको ये हमारे मोबाइल से फ़ोटो कैसे प्रिंट होती है। ये दोस्तों हमारा 319 मॉडल प्रिंटर है एचपी का, जो कि USB printer है। इसमें <clears throat> वाईफाई की सुविधा उपलब्ध नहीं होती है। अब ये देखिए हमारा दोस्तों प्रिंटर वाईफाई का बन चुका है। अब हम इसे वायरलेस फ़ोटो को प्रिंट करके आपको दिखाते हैं। ये दोस्तों मैंने प्रिंटिंग कमांड दे दी है, आप देख सकते हैं प्रिंटिंग हमारी स्टार्ट हो चुकी है और फ़ोटो प्रिंट होना चालू हो गई है। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं कि प्रिंटिंग हो रही है। ये हमारा पेपर प्रिंट होके बाहर आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने नॉर्मल प्रिंटर को wireless बना सकते हैं। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।